Guys आज के इस एक ही वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूं घर के सामान से होने वाले तीन तीन काफी कमाल के और आसान magic tricks. आसान इतने कि कोई एक छोटा बच्चा भी अगर इस वीडियो को एंड तक देखे बिना स्किप किए तो वो भी आसानी से इन तीनों magic tricks को सीख सकता है। तो चलिए एक एक करके मैं तीनों magic tricks आपको दिखाता हूं, दिखाने के साथ साथ आपको सिखाऊंगा भी, और ये सब होने वाला है सिर्फ 10 मिनट के अंदर अंदर। तो गाइज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना अगर आप ये तीनों magic tricks सीखना चाहते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस मैजिक वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं इस बैलून यानी गुब्बारे के साथ में काफी कमाल का मैजिक, और इस मैजिक को देखने के बाद आपको अपनी आंखों पे 100% यकीन नहीं होगा। तो चलिए सबसे पहले इस मैजिक को मैं आपको करके दिखाता हूं, और दिखाने के साथ साथ ये मैजिक मैं आप लोगों को भी सिखाऊंगा जिससे आप लोग भी आसानी से मैजिक दिखा के किसी को भी इंप्रेस कर पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज मैं क्या करता हूं, सबसे पहले इस बैलून के अंदर हवा भर लेता हूं, ठीक है। तो गाइज जैसा कि आप देख सकते हो मैंने बैलून के अंदर यहाँ पे हवा भर ली है, ठीक है। तो गाइज क्या लगता है, मैंने यहाँ पे बैलून को पकड़ा हुआ है नीचे से, इसका जो एंड है उसे पकड़ा हुआ है, अगर छोड़ूंगा तो हवा निकल जाएगी। तो गाइज चलिए देखते हैं, मैं छोड़ देता हूं। तो गाइज देख सकते हो धीरे से मैंने यहाँ पे बैलून को छोड़ दिया है और हवा फिर भी इसके अंदर से नहीं निकल रही है, यहाँ पे हवा रुकी हुई है, ठीक है। मैं आपको ये घुमा के दिखा दूं, हवा रुकी हुई है गुब्बारे के अंदर। आप देख सकते हो मैंने कुछ भी बांधा नहीं है इसके नेक पे, इसके मुंह पे कुछ भी नहीं बांधा है, फिर भी हवा रुकी हुई है। तो अगर इसके अंदर से हवा निकालनी है तो मैं करूंगा थोड़ा सा मैजिक, आवरा कडावरा गिली गिली छू। तो गाइस देखा आपने, गुब्बारे के अंदर से हवा निकल चुकी है। तो मैजिक मैंने कैसे किया ये आपको बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आज का ये मैजिक आपको कैसा लगा। तो गाइस इस मैजिक के पीछे का सीक्रेट है काफी सिंपल। इस मैजिक को करने के लिए आपको एक सिंपल सा बैलून और इसके अलावा एक छोटा सा कंचा, ठीक है, जो हम लोग बचपन में खेला करते थे, और आप अगर बच्चे हो तो आप अभी भी खेलते होंगे कंचों के साथ में, तो इसे कंचे और इस बैलून के साथ में कर सकते हो आप काफी कमाल का मैजिक। आपको करना क्या है कि सबसे पहले इस कंचे को डालना है बैलून के आपको अंदर, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो कंचा जा चुका है बैलून के अंदर। तो गाइस बैलून के अंदर कंचा डालने के बाद में हम हो जाते हैं मैजिक के लिए बिल्कुल से रेडी। तो अब मैजिक इसके साथ कैसे करना है वो मैं आपको बता देता हूं। तो गाइस करते क्या है कि स्टार्टिंग में हम इसके अंदर हवा भरते हैं। तो मैंने इसके अंदर भर दिए हवा, और कंचा कहां पे है, बिल्कुल यहां पे नीचे। और जैसे ही मैं यहां पे हवा इसको छोड़ता हूं नीचे से, तो कंचा गाइस यहां पे आके फंस जाता है इसके मुंह पे और हवा रुक जाती है, ठीक है। और मैं इसको घुमा घुमा के आपको दिखाता हूं कि देखिए हवा रुक चुकी है। और जब मुझे हवा निकालनी होती है तब मैं क्या करता हूं, मैं धीरे से मैजिक करने का नाटक करता हूं और धीरे से मैं यहां पे पुश कर देता हूं, यहां पे इसे दबा देता हूं, और जैसे ही दबाता हूं तो कंचा नीचे गिर जाता है और हवा बैलून की निकल जाती है। तो गाइस मैजिक आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में लिख के मुझे जरूर से बताएं।
तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि इस मैजिक को करने के लिए मेरे पास एक सिंपल सी ब्लैक कलर की पेंसिल है और इसके अलावा एक पेंसिल ट्यूब है, ठीक है, जिसके अंदर मैं पेंसिल को डालने के बाद मैजिक से इसका कलर चेंज करके आपको दिखाने वाला हूं। आप देख सकते हो इस ट्यूब के अंदर कुछ भी नहीं है, ये बिल्कुल से खाली है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूं, इस पेंसिल को लेता हूं और मैं डालता हूं इस ट्यूब के अंदर, ठीक है। तो पेंसिल को मैंने डाल दिया ट्यूब के अंदर और इसका कैप लगा के मैं इसे कर देता हूं बंद, ठीक है। यहां पे मैं करता हूं थोड़ा सा मैजिक, आवरा कडावरा गिली गिली छू। तो गाइज मैजिक हो गया। तो चलिए देखते हैं कि हमारी पेंसिल का कलर चेंज हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे कैप मैंने निकाल दिया और अब मैं यहाँ पे पेंसिल को निकाल के, ओ माय गॉड गाइस, देखा आपने, हमारी ब्लैक कलर की पेंसिल का कलर अब ऑरेंज हो चुका है। और कुछ लोगों को यहाँ पे ऐसा लग रहा होगा इस ट्यूब के अंदर कुछ होगा, लेकिन गाइस देख सकते हो ट्यूब फिर से खाली है। तो गाइस इस मैजिक के पीछे का सीक्रेट है काफी सिंपल। इस मैजिक को करने के लिए आपको चाहिए पेंसिल वैनिशिंग या pencil colour changing magic trick. तो गाइस इसके साथ में दो मैजिक करे जा सकते हैं, एक तो पेंसिल को वैनिश किया जा सकता है और दूसरा ब्लैक कलर की पेंसिल को किसी भी कलर में आप चेंज कर सकते हैं। तो मैजिक इससे कैसे करना है मैं आपको बताता हूं। तो गाइस क्या होता है कि पहले मैं सेटअप करना होता है। ये जो पेंसिल है इसी के साथ आती है और ये जो ब्लैक कलर की पेंसिल है ये गाइस खोखली है, ठीक है। इसके अंदर इस पेंसिल को डाल के ऐसे रखा जाता है, ठीक है। ये साइड कर देते हैं, ये पेंसिल निकालने के लिए काम में आता है। मैं आपको बताता हूँ क्या यूज है बाद में, ठीक है। तो गाइस ऐसे हम मैजिक के लिए बिल्कुल से रेडी हैं। रेड वाली जो पेंसिल है, ऑरेंज वाली, वो इस पेंसिल के अंदर हमने डाल दी है और इसे हम यहाँ पे नॉर्मली लगा के रख देते हैं। फिर हम इसको खोलते हैं, ब्लैक कलर की पेंसिल इसके अंदर डाल देते हैं और गाइस जब हम इसे निकालते हैं तो इसके अंदर से ब्लैक वाली पेंसिल नहीं आती है, वो फंस जाती है इसके अंदर। और जो इस टूल है इसका काम है इस पेंसिल को यहाँ से निकालने का।
One two three. Oh my god guys, आज के इस मैजिक वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं काफी कमाल का और हैरान करने वाला जादू। और अगर आपने इस मैजिक को सीख लिया तो गारंटीड गाइस आप किसी को भी हैरान कर सकते हो इस मैजिक को दिखा के। और इस मैजिक को करने के लिए आपको चाहिए एक सिंपल सी की और उसके साथ में रिंग।
तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पे एक रिंग है और इसके अलावा एक इसकी चाबी है, ठीक है। इस रिंग के अंदर से मैंने चाबी को निकाला हुआ है, लेकिन मैजिकली आज के इस वीडियो में मैं इस चाबी को इस रिंग के अंदर मैजिकली डालने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए मैजिक स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो, मैं आप नजदीक से दिखा दूं कि रिंग गाइस सिंपल सा, इसमें किसी भी टाइप का कोई कट वगैरह नहीं है, आप देख सकते हो, ठीक है। और अब गाइस मैं डालने वाला हूं इस चाबी को इस रिंग के अंदर मैजिकली, ठीक है। बिल्कुल भी अपनी जो नजरें हैं इस रिंग और चाबी के ऊपर से मत हटाना, ठीक है। One two three.
ओह my God guys, देख सकते हो कि जो रिंग है उसके अंदर मैंने चाबी को यहाँ पे डाल दिया है। मैं आपको बिल्कुल नज़दीक से दिखा दूं, देख सकते हो कि चाबी के अंदर रिंग जा चुका है। तो इस मैजिक को आखिर कैसे किया जाता है मैं आपको बताने वाला हूं इसी वीडियो में, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखिए। तो गाइस, इस मैजिक के पीछे का जो सीक्रेट है काफी सिंपल है। एक छोटा सा बच्चा भी अगर इस वीडियो को एंड तक देखेगा तो आसानी से वो इस मैजिक को कर सकता है इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद में। तो गाइस, इस मैजिक को करने के लिए आपको कोई खास प्रैक्टिस करनी नहीं है, काफी सिंपल सा ये मैजिक है। बस आपको चाहिए एक सिंपल सी चाबी जिसके अंदर ये रिंग पड़ा हुआ हो, ठीक है। और इसके अलावा एक आपको डुप्लीकेट चाबी, जो इसके अंदर जो चाबी पड़ी है सेम इसी तरह की ये चाबी है, ठीक है। तो आपको मैजिक कैसे करना है अभी मैं आपको बताता हूँ। सामान को आपको पता चल गया कि क्या-क्या सामान आपको चाहिए, इनके अलावा आप और आपको कुछ भी नहीं चाहिए। तो चलिए आपको जल्दी से बताता हूँ कि कैसे इन दोनों के साथ में इस मैजिक को आप कर सकते हैं। तो गाइस, करते क्या है कि ये जो रिंग वाली चाबी है जिसके अंदर रिंग पड़ा हुआ है, इस चाबी को हमें छिपाना है और रिंग को दिखाना है। तो कैसे करना है ये, आपको क्या करना है, अपनी मिडिल फिंगर के पीछे इस चाबी को ऐसे रखना है। देखो ऐसे आपको इस चाबी को पकड़ना है मिडिल फिंगर और थंब की मदद से, और इंडेक्स फिंगर से आपको ऐसे इसको पकड़ना है, ठीक है। अब आप देख सकते हो सिंपल ये यहाँ पे रिंग दिखाई दे रहा है, चाबी हमारी छिप चुकी है फिंगर्स के पीछे, और देखने वालों को बिल्कुल भी आइडिया नहीं लगता है कि इसमें हमने चाबी भी छिपा रखी है, ठीक है। पकड़ने का तरीका आपको पता चल गया। इसके अलावा आपको क्या करना है, ये चाबी चाहिए सिंपल वाली, और जैसे ही मैं इसको ऐसे मारता हूं इसमें ऊपर, ठीक है, तो इस रिंग को, इस चाबी को मैं रिंग में छोड़ देता हूं फ्री, और ये ऐसा लगता है कि जैसे मानो ऑटोमेटिकली जो चाबी इसके अंदर जा चुकी है। तो मैं आपको एक बार एक्शन करके दिखाता हूं कि कैसे ये किया जाता है, ठीक है। वन टू एंड थ्री जैसे ही बोलता हूं तो ये जो चाबी है इसमें नहीं छोड़ता, मैं इसे हाथ में ड्रॉप कर लेता हूं और हाथ को नीचे कर देता हूं और चाबी को मैं गाइस ऐसे छोड़ देता हूं, ठीक है। आपको एक बार करके मैं दिखाऊं, वन टू एंड थ्री। तो गाइस देखा आपने, जो चाबी मेरे हाथ में ही है, लेकिन ये जो चाबी है मैंने यहां से नीचे छोड़ दी है। तो इस चाबी का करना है कि आपको धीरे से बातों बातों में अपनी पीछे वाली पॉकेट में डाल लेना है, क्योंकि लोगों की जो नज़र है इस चाबी के ऊपर रहेगी, तो उसी बात का फायदा उठाना और क्विकली आपको ये जो चाबी हाथ वाली इसे अपने पीछे वाली पॉकेट में धीरे से डाल लेना है। तो गाइस ये मैजिक आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में लिख के मुझे जरूर से बताएं।